Hello friends, electric unboxing YouTube channel में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम Havells company का एक exhaust fan लेकर आए हैं। पीवीसी बोर्ड या फिर जो false ceiling कराई होती है वहां पर आपको कोई exhaust fan लगाना हो तो आप इस exhaust fan को लगा सकते हैं। आपको पीवीसी बोर्ड या फिर false ceiling होती है वहां पर कटिंग कराकर इस exhaust fan को लगवाना होता है। इस वीडियो में इसे अनबॉक्सिंग करके आपको दिखाने वाले हैं, मार्केट में क्या प्राइस चल रहा है वह बताने वाले हैं और नीचे डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दिया है, वहां से आप इसे ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं। सबसे पहले आप बॉक्स के ऊपर देखेंगे Havells company का नाम लिखा हुआ है वेंटिलेयर DXC। कुछ एक नीचे फीचर्स लिखे हुए हैं जैसे कि मॉडर्न डिज़ाइन दिया हुआ है, हाई क्वालिटी इसके अंदर प्लास्टिक यूज किया हुआ है। इसको हम बाथरूम के अंदर यूज कर लेते हैं या फिर सीलिंग के अंदर होता है वहाँ पर हम इसे कटिंग कराकर यूज करते हैं। दो साल की इसकी वारंटी रहती है। एक सौ तीस एम एम का यह है। आप बॉक्स का दूसरी साइड देखते हैं, यहाँ पर लिखा आइटम नेम है exhaust fan है, आइटम डिस्क्रिप्शन यानी कि मॉडल है वेंटिलेयर DXC है, आइटम कोड लिखा हुआ एक पीस इसके अंदर एक सौ तीस एम एम का इसका साइज यानी कि जो पाइप जहाँ पर लगता है वहाँ पर एक सौ तीस एम एम का पाइप लगता है। चौबीस वाट यह बिजली खपत करता है। बयालीस सौ बीस रुपये इसका एम आर पी दिया हुआ है। नीचे कंपनी का टोल फ्री नंबर है, वहाँ से आप टोल फ्री सर्विस ले सकते हैं। ऊपर की साइड आप देखेंगे यहाँ पर टेप लगी होती है कंपनी की, तो इस टेप को हम हटा देते हैं दोस्तों और आपको अंदर की तरफ दिखा देते हैं। अंदर की तरफ आप देखेंगे यहाँ पर इसकी पैकिंग की है बहुत ही बढ़िया। ऊपर की साइड गत्ता लगाया ताकि यह टूटे फूटे ना, इस गत्ते को हम हटा देते हैं। अब आप अंदर की तरफ देख सकते हैं। अब बॉक्स से बाहर निकाल कर आपको दिखा देते हैं किस तरह का इसका लुक है। तो सबसे पहले आप देखेंगे इसके साथ में गारंटी कार्ड आती है और एक इसकी मैनुअल बुक आती है। दोस्तों यह exhaust fan है जो हमने बॉक्स से बाहर निकाला है। आगे से आप लुक देख सकते हैं इस तरह का, जहाँ से हवा इनपुट होती है। यह वाला जो लुक होता है, कवर होता है, देख सकते हैं यह हमारा रूम्स के अंदर की तरफ होता है। इसके अंदर लॉक सिस्टम होता है और अंदर से हवा जाने के लिए स्पेस होता है, देख सकते हैं ये। अब आप देखेंगे यह एग्जॉस्ट नीचे वाला, इसके अंदर एक मोटर लगी होती है। ये बीच में से जो आपको घेरा दिखाई दे रहा है वहाँ से हवा होती हुई अंदर की तरफ जाती है और दूसरी साइड एक पाइप लगता है, वहाँ से हवा आउटपुट होती है। यहाँ पर नीचे स्टिकर लगा होता है, यहाँ पर कंपनी का नाम और दोस्तों इसके बारे में जानकारी लिखी होती है जो बॉक्स के ऊपर भी लिखी थी। इस साइड एक सौ तीस एम एम की पाइप लगाई जाती है। जो पाइप होती है उसको हम बाहर की तरफ छोड़ते हैं। इस साइड से जो रूम्स की गर्म हवा होती है, हुमस वाली जो हवा होती है, उसको बाहर इसी तरफ से निकाला जाता है। अब आप ऊपर की साइड से इसका लुक देखेंगे तो इस तरह का लुक आपको दिखाई देगा। इसके अंदर हेवी मोटर लगी होती है ऊपर की साइड में, आप देख सकते हैं। साइड में वायर निकली होती है जिसको हम बिजली के अंदर लगाते हैं। इसके अंदर पूरा हेवी सिस्टम दिया होता है। दोस्तों आगे से इसकी चौड़ाई की बात कर रही है, यानी लंबाई गुना चौड़ाई इसकी दस इंच की है और इसको कटिंग साइज चाहिए नौ इंच का। ऊंचाई की बात करते हैं तो सात इंच इसकी ऊंचाई होती है। इस exhaust fan को जब लगाया जाता है तो इस तरह से इसकी फिटिंग की जाती है। पहले ऊपर वाला बेस लगाया जाता है, उसके बाद में जो आगे वाला जो कवर होता है उसको लॉक सिस्टम के द्वारा लगाया जाता है।
एक इसके साथ में कवर आता है, इस कवर को हम पाइप के आगे की तरफ लगाते हैं ताकि जो धूल मिट्टी होती है वह रूम्स के अंदर ना आ पाए या फिर जो मक्खी मच्छर जो होते हैं वह रूम के अंदर ना आ पाए। आगे की साइड जो कवर होता है, कवर के ऊपर पॉलीथीन लगा हुआ है, उस पॉलीथीन को जब हम हटाते हैं तो आपको सिल्वर कलर की प्लेट सामने आपको दिखाई देगी, यानी कि इस तरह का लुक आपको दिखाई देगा। अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों कि इसके प्राइस की। मार्केट के अंदर जो इसका प्राइस है वह लगभग उनतीस सौ रुपये या फिर तीन हज़ार रुपये के आसपास चल रहा है। इस exhaust fan का उपयोग हम वहीं पर करते हैं जहां पर हमने false ceiling कराई हो और दीवार के अंदर कहीं पर भी हमने exhaust fan लगाने के लिए जगह पहले से न छोड़ी हो। आपको वीडियो अच्छी लगी तो आप इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के पास शेयर करें, साथ में यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब करना ना भूलें।